नमस्कार दोस्तों, अगर आपका भी पैन कार्ड खो गया है और आप अपना पैन कार्ड फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी खास होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट डिटेल में बताने वाले हैं कि आप किस तरह से बिल्कुल फ्री में अपना पैन कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा और अगर अभी तक आपने अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे ताकि आपको इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते और जानते हैं सारा प्रोसेस डिटेल।
प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आपको आ जाना है गूगल में और यहाँ आपको टाइप करना है डाउनलोड e-pan card. आप इसको मोबाइल पे भी कर सकते हैं, मैं लैपटॉप पे इसलिए करता हूँ ताकि आपको सही से दिख सके, ठीक है। तो घबराने की जरूरत नहीं है। जैसे आप एंटर करेंगे आपके सामने इतने सारे ऑप्शंस आएंगे। इसमें से अगर आपका U T I I T S L से बना हुआ है पैन कार्ड तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज आप एन एस डी एल पे अगर बना हुआ है तो एन एस डी एल पे क्लिक करेंगे। तो मेरे केस में एन एस डी एल से बना है तो मैं एन एस डी एल पे ही क्लिक करूंगा। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद आप देख सकते हैं हमें एक पेज रिडायरेक्ट करके दिया गया है डाउनलोड e-pan card का, ठीक है। तो अगर आपने नया पैन कार्ड बना रखा है तो आपके पास एक्नॉलेजमेंट नंबर होगा स्लिप पे, तो आप एक्नॉलेजमेंट नंबर और month of birth, month of year feed करने के बाद आपको सिंपली कैप्चा फिल करना है और कैप्चा फिल करने के बाद सबमिट कर देना है, ठीक है। मेरे केस में मेरे पास पैन कार्ड ऑलरेडी अवेलेबल है तो मैं पैन नंबर डाल के यहाँ से सर्च करूँगा, ठीक है। तो चलिए मैं अपना पैन नंबर यहाँ पे फीड कर देता हूँ। ध्यान रहे पैन नंबर बिल्कुल करेक्ट भरना है, अगर आपने गलत भरा तो आपको डेटा नहीं दिया जाएगा। उसके बाद नीचे देख सकते हैं यहाँ पे आधार डिटेल पूछा जा रहा है, तो आपको सिंपली आधार नंबर डालना है, क्योंकि दोस्तों जान हम सब जानते हैं कि आधार जो है अभी के टाइम में हर चीज़ से लिंक कर दिया गया है, तो आधार नंबर देना ज़रूरी है, मैंडेटरी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद नीचे आप देखेंगे मंथ ऑफ बर्थ दे रहा है, तो यहाँ पर मंथ ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे और उसके बाजू में मंथ ईयर ऑफ बर्थ है तो हमको सिंपली ईयर ऑफ बर्थ डालना है, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं जीएसटी का ऑप्शन है, वो नहीं फिल करना है, अगर है तो डालिए, अदरवाइज ऑप्शनल है, छोड़ दीजिए। उसके बाद कैप्चा फिल करना है, कैप्चा फिल करने के बाद सिंपली आपको सबमिट बटन पे कर देना है क्लिक। तो ये मैंने कैप्चा फिल कर दिया और अब सबमिट पे करूँगा क्लिक। जैसे मैं सबमिट पे क्लिक करूँगा मेरे सामने जो है मेरे पैन कार्ड से रिलेटेड सारा डिटेल यहाँ पे शो कर रहा है, शॉर्ट डिटेल शो कर रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ओटीपी रिसीव करने के लिए ये कह रहा है कि आप नीचे के किसी ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने फॉर्म जब भरा था मैंने पैन कार्ड का, तो मैंने सिर्फ मोबाइल नंबर लगा रखा था, इस वजह से मेरा सिर्फ मोबाइल नंबर हाईलाइट है। अगर आपने ईमेल और मोबाइल दोनों को भरा होगा फॉर्म में तो आपका ये दोनों हाईलाइट होगा। तो जो भी आपको यहाँ पे दिखे आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं ओटीपी पाने के लिए, ठीक है। तो मेरे केस में मैं मोबाइल नंबर ही है तो मैं सिर्फ मोबाइल को ही सेलेक्ट करता हूँ और उस पर ओटीपी ले लेता हूँ। आपके केस में अगर दोनों है तो आप नीचे बोथ का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करके ईमेल और मोबाइल नंबर दोनों पे ओटीपी ले सकते हैं। चलिए मैं मोबाइल नंबर को सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे इसके टर्म्स कंडीशंस को एग्री करके टिक मार्क लगा के जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देता हूँ। जनरेट ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करना है। तो मेरे पास ओटीपी आ गया, मैंने ओटीपी फिल कर दिया है और सिंपली वैलिडेट पे करूँगा। क्लिक करने के बाद मेरे को यहाँ पे एक मैसेज दिया है जिसका मतलब ये है कि मुझे पैन कार्ड फ्री में डाउनलोड नहीं करने दिया जाएगा क्योंकि मैंने पहले पैन कार्ड डाउनलोड कर लिया है फ्री का। ठीक है, तो आपको एक ही बार free e pan card download करने दिया जाएगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा छोटा सा ही अमाउंट पे करना पड़ेगा ई पैन कार्ड के लिए। तो उस इस मैसेज का वही मतलब है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे continue with paid e pan card download facility पे क्लिक करूँगा। आपके केस में क्या होगा, अगर आप first time e pan card download कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे इस तरह का मैसेज नहीं मिलेगा, आपको डायरेक्ट जो है ना e-Pan card का जो है पीडीएफ दे दिया जाएगा जो आप डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से। ठीक है, लेकिन वही चीज़ आप सेकेंड टाइम अटेम्प्ट करते हैं डाउनलोड करने के लिए तो आपको इसी तरह का मैसेज आएगा और आपको continue with paid e pan card download facility पे क्लिक करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे आप क्लिक करेंगे आपको मोड ऑफ पेमेंट यहाँ पे दे दिया जाएगा। दो मोड है, ऑनलाइन पेमेंट थ्रू पेटीएम और ऑनलाइन पेमेंट थ्रू बिलडेस्क। ठीक है, तो जो भी आप प्रीफर करते हैं आप उसको सेलेक्ट कर ले। तो मैंने बिलडेस्क सेलेक्ट किया है और बिलडेस्क सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आठ रुपया छब्बीस पैसा का हमें चार्ज पे करना पड़ेगा। तो कोई ज़्यादा अमाउंट नहीं है, आराम से हम पे कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे टर्म्स कंडीशंस एग्री करेंगे, उसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आठ रुपये छब्बीस पैसा और ट्रांजैक्शन आईडी भी दिखा रहा है। पे कंटिन्यू पे हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो ये हमें पेमेंट गेटवे में रिडायरेक्ट करेगा। देख सकते हैं यहाँ पे पेमेंट गेटवे आ चुका है और यहाँ काफ़ी सारे ऑप्शन है हमारे पास पेमेंट करने का। जो भी हमारे पास ऑप्शन है, क्रेडिट कार्ड है, डेबिट कार्ड है, नेट बैंकिंग है, वॉलेट कैश है, क्यूआर कोड है, यूपीआई है, भैया जो आपके पास है वो यूज़ करके आप यहाँ पे आठ रुपया छब्बीस पैसा पेमेंट करके अपना e-Pan card डाउनलोड कर सकते हैं। तो मुझे फ़िलहाल करना है नहीं और मेरे पास ऑलरेडी है तो आठ रुपये छब्बीस पैसा देने का कोई <laughs> मतलब नहीं है। ठीक है, तो कुछ इस तरह से मेरा कहने का मतलब है कि कुछ इस तरह से आप अपना e-Pan card, अगर आपके पास से पैन कार्ड खो जाता है तो कुछ इसी तरह से आप अपना e-Pan card डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद प्रिंट आउट करके आप लेमिनेशन करा के आराम से रख सकते हैं। तो बहुत ईजी यार, सिंपल है। ठीक है, तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।